हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर EngineeringMahemaics बीएससी। स्टूडेंट, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही helpful है। या जो आई टैब है यहाँ पे जाके मेरे real analysis के पुराने वीडियोस आप देख सकते हैं। और स्टूडेंट, मैं आपको बताने वाला हूँ आज सीक्वेंस के अंदर मैंने कुछ वीडियोज़ अपलोड किए और उसकी सीरीज में आगे मैं आज आपके सामने सीक्वेंस के अंदर जो कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट का कंसेप्ट है plus limit of a sequence and limit point of sequence के बारे में आपको डिस्कस करूंगा। तो जो पुराने वीडियोस वो आई पे जाके देख लीजिए। इसमें बात करेंगे यहाँ पे limit of a sequence. इसमें यहाँ पे दो कंसेप्ट होते हैं, one concept is limit point of sequence and second concept is limit of a sequence. तो दोनों में क्या डिफरेंस है स्टूडेंट में थोड़ा कंफ्यूजन रहता है, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। प्लस इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, right. So limit of a sequence क्या होता है student? A A n be sequence of a real number. If every epsilon greater than 0, there exists m belongs to n such that an minus l mod of n minus l less than epsilon for all n greater than equal to m। मतलब यहाँ पे ये हो रहा है कि हर उस एप्सिलॉन के लिए यहाँ पे एक ऐसा m exist करना चाहिए कि जिससे बड़े वैल्यू हम लेंगे, यहाँ पे m से बड़ी जो भी वैल्यू लेंगे उन सभी वैल्यू पे यहाँ पे जो उसकी वैल्यू है वो उसके नेबरहुड में जानी चाहिए, मतलब इस सीक्वेंस के नेबरहुड, मतलब एल के नेबरहुड में जानी चाहिए, राइट। फॉर एग्जांपल, जैसे मैं आपके सामने यहाँ पे एग्जांपल लूंगा, मान लीजिए हम जानते हैं सीक्वेंस का डेफिनेशन क्या होता है, एन टू are जाता है, मतलब ये इसका डोमेन होता है नेचुरल नंबर, और ये रियल नंबर इसका क्या होता है, आउटपुट होता है, राइट। तो मैं आपके सामने एक सीक्वेंस लेता हूं एन, है ना, एन इज इक्वल टू मैं यहाँ पे सीक्वेंस लेता हूं वन अपॉन एन, राइट। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कि हम बात करेंगे, जैसे हम एन की वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे, ये नेचुरल नंबर ये लेंगे यहाँ पे, राइट। तो वन है, फिर ये टू है, फिर ये थ्री है, फिर ये फोर है, फिर ये फाइव है, राइट। वैल्यू रखते जाएंगे आगे इन्फाइनाइट तक ना। देन हम यहाँ पे क्या करते हैं कि इसकी वैल्यू पुट करते हैं वन। स्टूडेंट जैसे एन की जगह वन रखेंगे तो एन की वैल्यू वन आ रही है, राइट। तो ये मान लीजिए ये वन आ रहा है, राइट। तो ये हमारे पास ए एन वन आ रहा है, क्लियर है। फिर हम जैसे टू रखेंगे तो ये वन बाई टू आएगा, तो मान लीजिए वन बाई टू यहाँ आ रहा है, क्लियर है। इसमें वन थ्री रखेंगे तो ये वन बाई थ्री आएगा, लगभग यहाँ आएगा, वन बाई फोर यहाँ आएगा, वन बाई फाइव यहाँ आएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कि जैसे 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 ये होता जा रहा है, ये क्या होता जा रहा है, यहाँ पे डाउन होता जाएगा, क्लियर है। पर मान लीजिए कि ये हमारा m है, एक ऐसा m exist कर गया, उससे जस्ट बड़ी वैल्यूज पे, जिसमें जस्ट बड़ी वैल्यूज पे आप कोई भी वैल्यू आप लेंगे तो वो इसके नेबरहुड में जाएगा, मतलब ये L पे क्या करेगा, कन्वर्ज करेगा, मतलब इसका जो डिफरेंस है वो क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। अगर ऐसा होता है तो वो उसकी क्या होती है, लिमिट होती है, है ना। तो यही हम यहाँ समझाने की कोशिश करें कि limit n tends to infinity n is equal to क्या हो जाए, एल हो जाएगा। मतलब जैसे ही हम इन्फाइनाइट पे जाएंगे तो ये क्या करेगा, एल पे कन्वर्ज करेगा, क्लियर है। तो वो उसका क्या हो जाता है, लिमिट हो जाता है। इसमें बात करेंगे एग्जाम्पल, ये मैंने इसी एग्जाम्पल को आपको समझाने की कोशिश करी, ये डेफिनेशन है पर इसको समझ इस तरह से हम सकते हैं। इसमें यहाँ पे एक और चीज जो लिमिट का कंसेप्ट होता है उसको हम इस तरह से और समझ सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने एक और परिभाषा देना चाहूंगा लिमिट के बारे में, हल्का सा आइडिया और देख सकते हैं हम यहाँ पे कि मान लीजिए ये हमारे पास f n is equal to one upon n कोई सीक्वेंस है एंड then यहाँ पे हम वैल्यू ले रहे हैं, राइट। तो वन रखेंगे, एंड वन रखेंगे तो वन आएगा, देन ये वन बाई टू आएगा, देन ये वन बाई थ्री आएगा, राइट, फिर ये वन बाई फोर ऐसा आता जाएगा और अल्टीमेटली हम जानते हैं जीरो पे कन्वर्ज करता है, राइट। तो ये जीरो होगा, राइट। तो यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स हो जाएंगे, है ना, यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट आ जाएंगे, राइट, बहुत सारे पॉइंट आ जाएंगे। तो हम जानते हैं कि जीरो माइनस एप्सिलॉन यहाँ पे कर लें तो zero minus epsilon and zero plus epsilon, अगर इसका हम नेबरहुड लें तो इसके नेबरहुड में हमारे पास इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होंगे, पर स्टूडेंट इसके बाहर जो पॉइंट होंगे ये क्या होने चाहिए, फाइनाइट होने चाहिए ना। तो ये क्या होता है, उसका Limit Of a sequence होता है, राइट। पर हाँ, जब Limit point Of Sequence होता है तो उसमें एक डिफरेंस होता है, जब मैं आगे आपके समझाने वाला हूं कि यहाँ पे इसके नेबरहुड में तो हमारे पास क्या होने चाहिए, इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होने चाहिए, पर उसके बाहर जो है वो फाइनाइट भी हो सकते हैं और इनफाइनाइट भी हो सकते हैं। So this is the difference between the limit and limit point of a sequence, right. तो ये एक चीज और है जो आपको समझने की जरूरत है। इसमें a n is equal to one upon n, इस जो इसको हम परिभाषा से भी समझ सकते हैं कि limit a n is equal to one upon n हमारे पास दे रखा है। अगर आपको हम जानते हैं कि एन टेंड्स टू इन्फिनिटी पे इसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो, हमें ये शो करना है। तो इसमें जब ऐसे क्वेश्चन आपके बीएससी में एग्जाम में आ जाए तो कैसे इसको हम प्रूव करते हैं, तो यहाँ पे देखिए आप limit n tends to infinity one upon n zero, तो इसमें ये जो जीरो ये हमारे पास एल दे रखा है ना, जिस पे भी ये कन्वर्ज करेगा है ना वो एल होगा, राइट। तो हम क्या करते हैं इसमें यहाँ पे आ, अब हम प्रूव करेंगे, देन फॉर एवरी, हम डेफिनेशन लेंगे ना, for every epsilon such that one upon n minus zero less than epsilon, तो इसमें हमें यहाँ पे क्या करना है, फॉर एवरी एप्सिलॉन हमें यहाँ पे एक ऐसा एम एग्जिस्ट करवाना है, है ना, कि उससे बड़ी वैल्यू पे ये क्या जाना चाहिए, आ, आ, उसकी लिमिट के नेबरहुड में जाना चाहिए, मतलब जीरो के नेबरहुड में जाना चाहिए, राइट। तो हम यही काम करेंगे यहाँ पे कि one upon n less than epsilon हो गया, फिर यहाँ से हम क्या करेंगे स्टूडेंट, एप्सिलॉन की वैल्यू निकालेंगे, राइट, है ना। तो अब है तो अल्टीमेटली हमें यहाँ पे करना एन की वैल्यू निकालेंगे, राइट। तो एन की वैल्यू निकालेंगे तो स्टूडेंट एन उधर लिया और एप्सिलॉन उधर गया, तो n is greater than epsilon हो गया, राइट, है ना। तो इसमें यहाँ पे क्या हो गया, n is greater than epsilon हो गया। इसका मतलब ये हमारे पास क्या हो गया, एम हो गया, राइट, क्योंकि हमें क्या चाहिए, n is greater than equal to m, मतलब इस एम से बड़ा एक, इस ऐसा एम एग्जिस्ट करना जिससे बड़ा एन वैल्यू ले हम, तो वो कहाँ जाए, उसके नेबरहुड में जाए, राइट। तो हमने यहाँ पे क्या करा स्टूडेंट, यहाँ पे ये जो एम ले लिया, ये हमने लिस्ट इंटीजर ले लिया, right. For every epsilon greater than zero such that there exist m belongs to n, तो ये आएगा one upon n minus zero less than epsilon हो जाएगा। और ऐसा हमने यहाँ पे m एग्जिस्ट करा दिया, तो यहाँ पे ये डेफिनेशन को क्या करता है, सेटिस्फाई करता है, दैट इज ये जो limit n tends to infinity ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे इस क्वेश्चन को हम प्रूव करते हैं। सो आगे बढ़ते हैं, इसमें नेक्स्ट देखिए आगे, आ, ये देखिए आप example number two, show that the limit of a sequence a n is equal to minus one power n does not exist. आपको ये प्रूव करना है कि माइनस वन पावर एन जो है इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है। तो इसमें माइनस वन पावर एन की लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, तो यहाँ पे हमें uh, ऐसा uh, देखना है कि uh, ऐसा for every epsilon there exist m वाला जो कंसेप्ट है उसमें हमें यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्शन लेके आना पड़ेगा, तभी हम ये प्रूव कर पाएंगे कि यहाँ पे limit n minus one power n exist नहीं करेगी, ठीक है ना। देखो लिमिट एग्जिस्ट करना और लिमिट पॉइंट एग्जिस्ट करना दोनों ही अलग अलग चीज है, राइट। हम बात कर रहे हैं लिमिट के बारे में, है ना, तो लिमिट वाली डेफिनेशन को यहाँ पे हमें यूज करना पड़ेगा। वैसे भी मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि अगर हम n is equal to माइनस वन पावर एन लें, राइट, तो यहाँ पे बात करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, माइनस वन पावर यहाँ पे हम ले लें माइनस वन, है ना। चलो मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा और अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ ले लिया, राइट, सुन लेंगे यहाँ पे वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, राइट। तो हम जैसे ही वन रखेंगे तो वन रखेंगे तो यहाँ पे इसकी वैल्यू माइनस वन आएगी, है ना। इसमें टू रखेंगे, टू रखेंगे तो ये यहाँ आ जाएगा, थ्री रखेंगे तो यहाँ आ जाएगा, फोर रखेंगे तो यहाँ आएगा, फाइव रखेंगे तो यहाँ आएगा। तो आप देख रहे हैं ये कहीं कन्वर्ज नहीं कर रहा, कहीं भी किसी पर्टिकुलर वैल्यू पे नहीं जा रहा, राइट। आप ऐसा कोई भी यहाँ पे एम एग्जिस्ट नहीं करेगा कि जिससे बड़ी वैल्यू पे ये उसके लिमिट के नेबरहुड में चला जाए, राइट। या, या तो वन पे जाना चाहिए या माइनस वन पे जाना चाहिए। अल्टीमेटली दो ही वैल्यू आ रही है एन की वैल्यू रखने पर, या तो ये वन मतलब ऐसा कोई एम एग्जिस्ट कर जाए जिससे बड़े पे या तो वो वन पे चला जाए या फिर माइनस वन पे चला जाए, पर ऐसा नहीं हो रहा। That's why यहाँ पे क्या होगा स्टूडेंट, लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। ये तो कंसेप्ट है जो मैंने आपको ज्योमेट्रिकली समझाया, बाकी हम कहानी से समझाएंगे कि कैसे इसको हम प्रूव करते हैं। तो इसमें देखिए, suppose A N has a limit point L, sorry यहाँ पे लिमिट पॉइंट नहीं है, suppose A N has a limit L, है ना, क्योंकि लिमिट एल मान लीजिए कि ये किसी पर्टिकुलर लिमिट पे जा रहा है, है ना। Then for every epsilon there exist m belongs to N. देखो वैसे तो नहीं जा रहा है पर हमने मान लिया कि एल पे जा रहा है, राइट। तो माइनस वन पावर एन, ये ए एन होता है, ए एन माइनस एल, तो ए एन हमने माइनस वन पावर एन ले लिया, a minus L less than epsilon for all n is greater than equal to m. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एन इवन लेंगे, जब इवन लेंगे तो इसमें ये वन हो जाएगा, तो वन माइनस एल हो जाएगा, है ना। एंड जब एन को ओड लेंगे तो ओड लेंगे तो ये क्या हो जाएगा इसमें ओड लेने पर ये हमारे पास ये माइनस हो जाएगा, तो ये माइनस वन माइनस एल हो जाएगा, राइट। अल्टीमेटली आगे पीछे लिख दिया less than epsilon for all n is greater than equal to m. इसमें माइनस हम मोड से बाहर निकाल देंगे तो इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं one plus L less than equal to less than epsilon for L all n greater than equal to m. इसमें हम क्या करते हैं, हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं टू का, राइट। इसमें टू को हम मॉड टू लिख सकते हैं और टू को हम वन प्लस वन भी लिख सकते हैं। इसमें क्या करेंगे, माइनस एल और प्लस एल करेंगे, राइट। और इसको हम अलग अलग करेंगे तो हम जानते हैं इसकी value less than equal to हो जाता है अलग अलग करने पर, और हम जानते हैं इसकी वैल्यू एप्सिलॉन है और इसकी वैल्यू भी एप्सिलॉन है, हमने अभी हमने इसको करा, right, less than epsilon, right. तो ये स्ट्रिक्टली लेस देन हो जाएगा क्योंकि ये लेस देन इक्वल है तो ये स्ट्रिक्टली लेस देन हो जाएगा, और यहाँ पे इसकी वैल्यू एप्सिलॉन और इसकी वैल्यू एप्सिलॉन है, तो यहाँ पे आ गए टू एप्सिलॉन। तो हमने ये प्रूव किया यहाँ पे कि हम हमने यहाँ पे टू लेके चले थे और इसकी वैल्यू हमने टू एप्सिलॉन लेके आ गए लेस देन, राइट। तो two is less than two epsilon हो गया। अब ये कह रहा है for every epsilon greater than zero, ये हर एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो के लिए रिजल्ट ट्रू होना चाहिए। पर अगर हम एप्सिलॉन की वैल्यू वन बाई टू ले लें, राइट, तो हम वन बाई टू ले लें तो आप देख रहे हैं स्टूडेंट यहाँ पे कि two is less than two into one by two, और आप देख रहे हैं आप टू से टू कैंसिल हो गया, तो two is less than equal to one, which is not right. Clear है? इसका मतलब ये जो है ये कॉन्ट्राडिक्शन है, मतलब यहाँ पे ऐसा कोई भी एल एग्जिस्ट नहीं करेगा जिसपे ये क्या करेगा, a n is equal to minus one power n converge कर जाए, राइट, मतलब उसकी लिमिट बन जाए। ओके, सो इसलिए यहाँ पे इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है, है ना। तो यही मैंने यहाँ पे समझाने की कोशिश करी, right. So minus one power n has no limit, okay. Next बात करेंगे लिमिट पॉइंट। इसमें लिमिट पॉइंट और लिमिट में डिफरेंस है और वही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। लिमिट अलग चीज होती है, लिमिट पॉइंट अलग चीज होती है। लिमिट पॉइंट डिस्कस करते हैं। Let n be a sequence of real number p is said to be limit point if p minus epsilon, p plus epsilon contain infinite terms of an for every epsilon greater than zero, right. अब यही बात कर, जैसे अभी हमने जस्ट एग्जांपल प्रूव किया कि माइनस वन पावर एन का कोई लिमिट नहीं होता है, राइट, पर इसका लिमिट पॉइंट होता है। अब कैसे होता है मैं आपको इसकी परिभाषा समझाने की कोशिश करता हूं, राइट। अब देखिए student, minus one power n में या तो माइनस वन वैल्यू होगी या फिर वन वैल्यू होगी। अगर इसकी सीक्वेंस हम a n is equal to minus one power n लें, राइट, तो हम वैल्यू रखेंगे, जैसे वन रखा तो ए वन आएगा, राइट, फिर ए टू आएगा, फिर ये ए थ्री आएगा, फिर ये ए फोर आएगा, फिर ये ए फाइव आएगा, फिर ये ए सिक्स आएगा, फिर हम ऐसे चलते जाएंगे तो ये आएगा a two n plus one और ये आएगा ए टू एन, और ऐसे चलता जाएगा, राइट, है ना। बहुत सारे ऐसे a odd numbers, odd a one, a two, a five होंगे जिसपे माइनस वन आएगा और बहुत सारे इवन होंगे जिसपे वन आएगा। अब हम बात करते हैं कि आ, कोई भी आ, वन का नेबरहुड ले लें, राइट। मान लीजिए वन का नेबरहुड ले लें तो वन माइनस एप्सिलॉन और वन प्लस एप्सिलॉन पे इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स यहाँ पे इस पे लाई करेंगे, राइट, और इसके बाहर भी इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स क्या हो रही है, रह रही है, राइट। तो इस वाले केस में जो वन होगा ये इसका क्या हो जाएगा, लिमिट पॉइंट हो जाएगा। इसी टाइप से हम इसकी परिभाषा देखेंगे तो माइनस वन माइनस एप्सिलॉन और माइनस वन प्लस एप्सिलॉन को हम चेक करेंगे तो यहाँ पे इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म जो है जो इसको माइनस वन दे रही है, तो यहाँ पे माइनस वन जो होगा उसका क्या हो जाएगा, लिमिट पॉइंट होगा। उसके बाहर भी हमारे पास इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स है जिसपे ये क्या हो रहा है, माइनस वन नहीं दे रहा है, राइट। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं one minus epsilon and one plus epsilon and minus one epsilon, minus one minus epsilon and minus one plus epsilon both contain infinite terms of an, so one and minus one are limit point of an. तो ये इसका क्या हो जाएगा, लिमिट पॉइंट हो जाएगा। तो स्टूडेंट ये कंसेप्ट होता है लिमिट पॉइंट का, राइट। अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, कुछ इंपॉर्टेंट नोट है। A sequence may have more than one limit, है ना। कोई भी सीक्वेंस है उसकी लिमिट तो एक ही होगी अगर वो कन्वर्ज करेगी, राइट, पर उसके लिमिट पॉइंट बहुत, लिमिट पॉइंट जो होते हैं वो एक से ज्यादा हो सकते हैं, राइट। देखो एक से ज्यादा होगा तो वहां पे लिमिट कन्वर्ज नहीं करेगी, वो क्या कर देगी, डाइवर्जेंट हो जाएगी, राइट, है ना, मतलब ऑसिलेट करने लग जाएगी। क्योंकि अगर वन और माइनस वन, जैसे फॉर एग्जांपल वन और माइनस वन की बात करें यहाँ पे, राइट, हम जानते हैं इसके दो लिमिट पॉइंट होता है ना, तो इसमें ये क्या करेगी, कन्वर्ज तो नहीं करेगी, राइट, पर ये क्या करेगी, ऑसिलेट करेगी। तो जब भी हमारे पास किसी भी आ, जो सीक्वेंस है उसका एक से ज्यादा लिमिट पॉइंट होता है तो वो क्या करती है, ऑसिलेट करती है नॉर्मली, है ना। So a sequence may have more than one limit point. A limit of a sequence exists then it will be unique. अगर बाई चांस लिमिट एग्जिस्ट करेगी तो हमेशा क्या होगी, यूनिक होगी। If sequence have more than one limit point then limit does not exist. और लिमिट उस वाले केस में अगर एक से ज्यादा लिमिट पॉइंट होंगे, जैसे मान लीजिए वन और माइनस वन इसका लिमिट पॉइंट आ रहा है तो इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती और ये कन्वर्जेंट नहीं होती है ना, ये क्या होती है, ऑसिलेट करती है, राइट। सो हम जानते हैं कि a n is equal to minus one power n does not limit exist, right.
सो, अब बात करेंगे कन्वर्जेंट सीक्वेंस के बारे में, राइट। तो कन्वर्जेंट सीक्वेंस क्या होता है? Let a n be a sequence of real number, then the sequence is said to be convergent if for every epsilon uh, greater than 0 there exists m belongs to n such that an minus, वही लिमिट वाली डेफिनेशन है ना, कि वहां पे एक ऐसी लिमिट एग्जिस्ट कर जानी चाहिए, है ना। अगर कोई भी कन्वर्जेंट सीक्वेंस अगर उसकी लिमिट एग्जिस्ट कर रही है तो वो सीक्वेंस क्या होती है, मतलब कोई भी सीक्वेंस है उसकी अगर लिमिट एग्जिस्ट कर रही है तो वो सीक्वेंस क्या होती है, कन्वर्जेंट होती है। और ये लिमिट की परिभाषा दे रखी है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा जो मैंने आपको समझाया, राइट, है ना। If limit of a sequence exist then this sequence is called convergent, right. Divergent sequence क्या होता है? A sequence a n is said to be divergent, है ना, या तो वो इनफाइनाइट पे कन्वर्ज करनी चाहिए या फिर माइनस इनफाइनाइट, मतलब कन्वर्ज क्या, उसकी वैल्यू, उसकी जो लिमिट है या तो इनफाइनाइट होनी चाहिए होनी चाहिए या फिर क्या होनी चाहिए, माइनस इनफाइनाइट होनी चाहिए, राइट। तो n is equal to n, n is equal to n दे रखा है, या फिर हम जानते हैं n is equal to minus n, right. ये दोनों ही जो सीक्वेंस होती है ये क्या होती है, ये इनफाइनाइट पे डाइवर्ज करती है और ये माइनस इनफाइनाइट पे डाइवर्ज करती है, राइट। इसमें बात करेंगे oscillatory sequence. oscillatory sequence में क्या होता है, इसमें लिमिट तो एग्जिस्ट करती, मतलब लिमिट पॉइंट एग्जिस्ट करता है पर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है, क्लियर है। तो if a sequence a n has both more than one limit point then it is called oscillatory sequence. अभी मैंने आपके सामने बताया था कि अगर कोई भी सीक्वेंस है जिसके यहाँ पे एक से ज्यादा limit point होते हैं तो वो हमारे पास यहाँ पे क्या होती है, oscillatory sequence होती है, जिसका ये हमारे पास क्या है, एग्जांपल दे रखा है। अब नेक्स्ट एक और क्वेश्चन देखते हैं, show that the sequence this one upon one plus one plus one by n power n is convergent. जैसा कोई भी सीक्वेंस आपको कन्वर्जेंट प्रूव करनी है तो कैसे करेंगे, इसमें एन टेंड्स टू इनफाइनाइट पे आप इसकी वैल्यू निकाल लीजिए। एन टेंड्स टू इनफाइनाइट पे इसकी जो वैल्यू होगी, अगर इसकी वैल्यू फाइनाइट आ रही है तो कन्वर्जेंट होगी, अगर इनफाइनाइट आ रही है तो क्या होगी, डाइवर्जेंट हो जाएगी, राइट। तो वही हम चेक करेंगे। सो we know that आप इसकी कैसे निकालते हैं, the sequence is convergent if limit exist. तो इसमें इसकी लिमिट निकालेंगे तो हम जानते हैं, वैसे भी इसकी लिमिट हम जानते हैं कि एन टेंड्स टू इनफाइनाइट भी किसके बराबर होता है, आइडेंटिटी, मतलब ई के बराबर होता है, है ना। सो सुनिए यहाँ पे क्या होगा, आ, हम इसको वाई ले लेंगे, राइट। इसको हम क्या ले लेंगे, y is equal to one plus one by n power n हो जाएगा। दोनों तरफ लॉग लेंगे, इसमें लॉग लेंगे यहाँ पे, है ना। तो क्या हो जाएगा, ये एन, ये log one plus one by n हो जाएगा, राइट। एंड then हम क्या करेंगे, लॉग वन प्लस एक्स की सीरीज को हम खोलेंगे यहाँ पे, राइट। तो लॉग वन प्लस एक्स की सीरीज को हम खोलते हैं, है ना। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आता है, इसको लॉग वन प्लस, हम जानते हैं लॉग वन प्लस एक्स की सीरीज ही होती है ना। तो सुनिए यहाँ पे हमारे पास जो दे रखा है, ये दे रखा है हमारे पास, ये दे रखा है log one plus x, right. तो log one plus one by n दे रखा है, राइट। इसको हम डीएल हॉस्पिटल से भी कर सकते हैं, अगर आपकी इच्छा है कि सर इसको डीएल हॉस्पिटल से भी किया जा सकता है तो बिल्कुल किया जा सकता है। ऐसा कर सकते हैं हम लोग, log one plus one by n है और इसको हम लिख सकते हैं वन बाय एन, राइट, है ना। अभी आप देख रहे हो यहाँ पे एन टेंड्स टू इनफाइनाइट पे क्या रहा है, जीरो बाई जीरो, मतलब जीरो बाई जीरो हो रहा है, राइट। जब जीरो बाई जीरो हो रहा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिमिट लगाएंगे, है ना। तो हम इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, तो हम जानते हैं इसका डिफरेंशिएशन कितना होता है, one upon one plus n आता है, और इसका डिफरेंशिएशन कितना होता है, इसमें यहाँ पे one upon one plus n आएगा, और वन बाई एन का हम क्या करेंगे, minus one by n square आ जाएगा, राइट। इसमें यहाँ भी करेंगे तो वन अपॉन एन का होगा minus one by n square, और जैसे minus one by n square से ये से कैंसिल हो जाएगा और एन टेंड्स टू इनफाइनाइट रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से इसकी वैल्यू वन आ जाएगी, और जैसे लॉग हटेगा तो इसमें ये ई की पावर में ये इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो हम इस तरह से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं और ऐसा भी कर सकते हैं, right. Log one plus One plus one by n की सीरीज खोली यहाँ पे। अब स्टूडेंट जैसे ही एन अंदर जाएगा तो ये एन इससे कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे इसकी log y, student log y is equal to कितना आएगा, one minus one by two one by n आएगा, right, plus one by three one by n square आएगा। So log y is equal to one, one minus one by two n, one plus three n square. अब जैसे एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट रखेंगे तो इसमें इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, इसकी वैल्यू जीरो होगी, ये बचेगा और वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, लॉग हटेंगे तो ई आ जाएगा, राइट। तो ये क्या करेगा, ई पे इसकी वैल्यू आएगी, क्लियर। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। Discuss the convergent of the sequence n, है ना, जहां पर हमें ये दे रखा है, तो इसमें बहुत सिंपल सी बात है, अगर आपको एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे चेक करना तो आप यहाँ पे क्या करिए, यहाँ से एन कॉमन निकाल दीजिए, यहाँ से भी हम एन कॉमन निकाल देंगे। एक्चुअली यहाँ पे एन कॉमन निकालेंगे तो हम देख रहे हैं यहाँ पे वन अपॉन, यहाँ से नीचे से एन स्क्वायर आएगा, यहाँ से एन, तो एक एन से एन कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, है ना। तो जीरो आ रहा मतलब ये इसकी वैल्यू फाइनाइट आ रही, मतलब यहाँ पे लिमिट क्या कर रही, एग्जिस्ट कर रही, मतलब ये सीक्वेंस क्या होगी, कन्वर्जेंट होगी, राइट। इसी टाइप से हम इस क्वेश्चन को भी चेक कर सकते हैं। सुनिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या देगा, prove that the sequence this n three n minus one upon four n plus five. Student twelfth class में हम लिमिट, लिमिट का कंसेप्ट समझते हैं, वो का वही समझ रहे समझ सकते हैं। और बाकी इसको अगर डेफिनेशन से प्रूव करना है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये बोल रहा है कि ये थ्री बाय फोर से कन्वर्ज कर रहा है, आपको यहाँ पे लिमिट नहीं निकालनी, ये बोल रहा है कि इस पे कन्वर्ज कर रहा है, ये प्रूव करना है, राइट। तो प्रूव करना है तो मतलब आपको ये एल गिवन है, सुनिए यहाँ पे क्या देखा आपको एल गिवन है, राइट। तो आपको यहाँ पे एक ऐसा एम एग्जिस्ट करवाना है, है ना, जिससे जिसके जिससे ऊपर कोई भी वैल्यू रखेंगे तो वो उसके नेबरहुड में जाएगी, राइट। तो वही हम यहाँ पे कह रहे हैं कि एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो लेंगे, है ना, तो एन माइनस एल, है ना, लेस देन एप्सिलॉन हो जाएगा। फिर यहाँ पे इसको एन की वैल्यू रख दी हमने ये, राइट, इसका हम एलसीएम लेंगे, यहाँ पे एलसीएम लेके सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा, राइट। अब यहाँ पे हम एन की वैल्यू निकालेंगे, देखो आपको एन निकालना है जो कि एम से बड़ा होना चाहिए, राइट। तो हमने एक एन की वैल्यू निकाली और ये एन ये आ गया हमारे पास, right. Let m be the positive integer greater than equal to one by four nineteen upon four epsilon minus five, है ना, दस। तो हमारे पास यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे एक ऐसा एम एग्जिस्ट कर गया जिससे जिससे बड़ा एन पे यहाँ पे ये डेफिनेशन क्या कर रही है, इसको सेटिस्फाई कर रही है। मतलब ये क्या करेगा, मतलब जिस पे क्या आ रहा है लेस देन एप्सिलॉन आ रहा है, इसका मतलब क्या होगा, limit a n n tends to infinity पे इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री बार फोर हो जाएगी। तो जब भी डेफिनेशन के थ्रू अगर आपको ऐसे क्वेश्चंस को प्रूव करने के लिए बोले तो आपको इस तरीके से यहाँ पे इसको क्या करना, प्रूव करना होता है। तो स्टूडेंट मुझे लगता है कि जो मैंने आपको सीक्वेंस का कंसेप्ट समझाया जहाँ पर limit of sequence and limit point of sequence के बारे में आपको समझ में आएगा। तो स्टूडेंट बने रहिए मेरे साथ इस टाइप के कंटेंट के लिए। और लास्ट मेरी वीडियोस आप देख सकते हैं, ये मेरे जनरल एप्टीट्यूड की वीडियोज है जो मैं CSIR NET और GATE और IIT-JAM पे काम कर रहा हूँ, नए वाले चैनल पे देख सकते हैं। और सुनिए मेरी real analysis की प्लेलिस्ट है जहाँ पर मैं पुराने वाले चैनल पर आपके लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। दोनों चैनल है, सुनिए नया चैनल है और ये मेरा पुराना चैनल है। सो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए सो that कि आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। धन्यवाद।